होगा, आधा घंटा हो गया होगा, ये देखें आधे घंटे बाद तीन हिस्से करूँगी, आधा आधा किलो समझ लें, आधा जो है वो जले भी नहीं और अच्छा सा भुन भी जाए। यहाँ पर इतना आसान तरीका जिसमें बिल्कुल गाजरों को घिसने की ज़रूरत नहीं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। कैसे हैं आप सब? उम्मीद है सब खैरियत से होंगे। अल्लाह ताला हम सबको अपने हिफ्ज़ अमान में रखे, आमीन सुम्मा आमीन। तो जनाब क्या चल रहा है आप सबकी लाइफ में और मेरी लाइफ में क्या चल रहा है कि मैंने ये गाजरें छील के रखी हैं, ये तकरीबन डेढ़ किलो हैं छीलने और कटने के बाद, और इनको मैंने काट लिया और इसमें से जो येलो येलो सा पार्ट होता है वो मैंने निकाल दिया है और बस सिर्फ रेड रेड पार्ट लिया, ये अलग रखा हुआ है। तो आज मैं जो आपके साथ यानी इसको बनाने का मेथड शेयर करूँगी वो बहुत ही इजी है और बहुत अच्छा है और उसमें ना कोई बाजू थकेंगे कि हम कद्दूकश कर रहे हैं और कर रहे हैं। बस मैंने दो कप पानी डाल के और इसको बॉयल होने के लिए हल्का सा यानी हल्की आंच पे रख दिया था थोड़ी देर के लिए। और इसको हम कुकर में भी बहुत अच्छा सा बॉयल कर सकते हैं, लेकिन क्योंकि ज़ाहिर है मैं तो कुकर यूज़ नहीं करती हूँ तो मैंने इसको हल्की आंच पे थोड़ा सी देर दस पंद्रह मिनट रखा होगा, आधा घंटा हो गया होगा। ये देखें आधे घंटे बाद इसकी ये शेप थी और ये बहुत अच्छी सी गल गई थी। अभी इनमें थोड़ा सा पानी था तो मैंने इसको फिर थोड़ा सा और ट्राई किया इसका पानी, दस मिनट इसको मैंने और रखा है और फिर उसके बाद मैंने इसको चेक किया तो ये बहुत ज़्यादा गल गई थी। फिर मैंने इसको ये मैशर से, जो पोटैटो मैशर होता है हमारे पास, हाथ से करते, कोई ब्लेंडर की ज़रूरत नहीं थी, किसी चीज़ की ज़रूरत नहीं थी इसको, क्योंकि अगर हम इसको ब्लेंड करेंगे तो ये बहुत ही पिस जाएगा बिल्कुल। हमें इसको ऐसे ही रखना है जैसे कि गाजर का हलवा होता है, थोड़ा थोड़ा दानेदार। तो बस यहाँ पर ये देखें अच्छा सा मैश हो गया और जो मैश नहीं हो सका है वो हम इसको जब भूनेंगे घी डाल के और ये शुगर डाल के तो फिर बाकी का भी काम हो जाएगा इसमें। तो यहाँ पर जो है मैंने इसमें शुगर डाली है एक कप, आ, मेरे पास डेढ़ किलो ये थी गाजरें, उनमें दो दो कप पानी डाल के मैंने इसको बॉईल किया और एक कप मैंने इसमें शुगर डाली है। शुगर का पानी जैसे ही इसमें से डिज़ोल्व होगा सारा तो बस फिर मैं इसको यानी इस सारा मैं एक साथ ही नहीं पकाऊंगी, जितना हमारे घर में खाया जाता है बस मैं उतना ही बनाऊंगी। तो इसमें से मैं कुछ निकाल लूँगी इस स्टेज पर और उसको कर दूँगी फ्रीज़ और बाकी थोड़ा सा मैं बना लूँगी। इसके मैं तीन हिस्से करूँगी, आधा आधा किलो समझ लें, आधा किलो डेढ़ किलो है ना मेरे पास ये, तो इसमें से मैं एक किलो निकाल लूँगी, आधा किलो रहने दूँगी। तो इस तरह फिर हम कोई मेहमान आएगा या यानी कभी और बनाने का दिल चाहेगा तो हम बना सकते हैं इसको फिर। घी में हम इसको भूनेंगे और हमारा गाजर का हलवा अच्छा सा तैयार हो जाएगा। इसमें हम चाहेंगे तो खोया डाल देंगे और अगर खोया हमारे पास अवेलेबल नहीं होगा उस वक्त तो हम ड्राई मिल्क भी डालकर इसको बना सकते हैं। तो ऐसा कोई यानी परेशानी वाली बात नहीं है, बहुत इजी है और बहुत अच्छा है और बहुत यानी कम वक्त में बन जाता है क्विक, बिल्कुल। तो बस अब मैंने बस यही रखा है अपने पास और अब इसमें मैं डाल रही हूँ, तकरीबन मैंने इसमें पाँच टेबल स्पून भर के घी के डाले हैं, देसी घी के। और बस इसको मैं भूनूंगी क्योंकि इसमें से पानी बस जितना थोड़ा बहुत रह गया है वो ड्राई करना है और जो थोड़ा बहुत अगर कोई मोटी मोटी गाजर कुछ नज़र आ रही है मुझे तो मैं वो साथ में उसको भी मैश करती जा रही हूँ। और बहुत ज़्यादा यानी तेज़ आंच पे नहीं हमने भूनना है, बस मीडियम और मीडियम सी आंच पे इसको भूनना है ताकि हमारा ये हलवा जो है वो जले भी नहीं और अच्छा सा भुन भी जाए। यहाँ पर जब मेरा ये भुन गया अच्छा खासा तो मैंने इसमें इलायची पाउडर डाल दिया है और थोड़ा सा ही बस चुटकी भर जितना मेरा ये गाजर का हलवा है ज़ाहिर है उतना ही फिर मैंने इलायची पाउडर डाला है अपने हिसाब से। और यहाँ पे बस अब ये जब घी छोड़ देगा थोड़ा सा, यानी इसमें से घी अलग और गाजरें अलग हो जाएंगी, तो बस समझो फिर मेरा ये रेडी हो जाएगा और बस हम इसको निकाल लेंगे और इसमें डालेंगे खोया। अच्छा, खोया भी तकरीबन मेरे पास 300 ग्राम के बराबर रखा हुआ था, तो फिर मैंने यही डाल दिया। यहाँ पर जो मैंने निकाला था यानी गाजर का हलवा चीनी समेत जो मैंने बनाया था, तो उसको मैंने इस तरह से पैकेट बना के रख लिए दो जगह। तो बस जब भी मुझे इसको बनाना होगा तो मैं इसको बना लूँगी। अब मैं इसमें डाल रही हूँ खोया, थोड़ा थोड़ा करके खोया डालूँगी। और बस यहाँ पर आपको मेरी वीडियो अच्छी लग रही हो तो इसको लाइक कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए और अपने दोस्तों के साथ शेयर कीजिए और मुझे कमेंट्स में बताइए कि आपको ये कैसी लगी। और ये इतना आसान तरीका जिसमें बिल्कुल गाजरों को घिसने की ज़रूरत नहीं, किसी दूसरे की मदद लेने की ज़रूरत नहीं, दूसरे से मुराद हस्बैंड ये काम करते हैं तो बस उनके भी उनको भी यानी फुर्सत मिल गई इस काम से और बहुत मज़ेदार सा हमारा गाजर का हलवा तैयार हो गया बग़ैर थके बग़ैर उसके। तो बस यहीं तक की थी मेरी वीडियो, इंशाल्लाह फिर मिलेंगे अगली किसी वीडियो में, तब तक।